हाँ जी, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आपके अपने चैनल exam news में आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आपके लिए हम अच्छी न्यूज़ लेकर आए हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, HSSC ग्रुप D भर्ती से संबंधित वो न्यूज़ है जो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, हमारी आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, जो भाई बहन हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े हैं या पहली बार हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ वो हमारा चैनल एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, अभी कर दें, तुरंत कर दें। दोस्तों, हमारी आपसे बस एक और रिक्वेस्ट है, बेल आइकॉन वाला बटन भी तुरंत प्रेस कर दें ताकि हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका सीधा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, HSSC ग्रुप D भर्ती जो हाल ही में अभी हरियाणा सरकार ने क्लियर की है, एचएससी जो बोर्ड है उसने अभी समाप्त की है, उसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अठारह हज़ार कुछ पदों पर वो भर्ती हुई थी। दोस्तों, उन सभी कैंडिडेटों की ज्वाइनिंग हो चुकी है। कुछ अभी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है और कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने अपने कुछ पर्सनल कारण है, पर्सनल रीजन है, उनकी वजह से वो ज्वाइनिंग नहीं कर पाए हैं। दोस्तों, संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे HSSC ग्रुप D भर्ती से। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये पैंतालीस सौ जो कैंडिडेट है ग्रुप डी के वेटिंग वाले, उनसे संबंधित न्यूज़ है। जो कैंडिडेट पुलिस व अन्य भर्ती में लग चुके हैं और रिजाइन दे चुके हैं, जिसके कारण हजारों पद हैं जो ग्रुप डी के वे खाली हुए हैं और जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया उन पर वेटिंग वाले कैंडिडेट लगाए जाएं। दोस्तों, सीधी सीधी बात यह है कि जिन भाइयों ने ग्रुप डी की जो ज्वाइनिंग नहीं की है या फिर उनका किसी दूसरी भर्ती में सिलेक्शन हो गया है, चाहे वो हरियाणा पुलिस हो, चाहे वो रेलवे ग्रुप डी हो, या फिर एसए की भर्ती हो, या फिर कोई और दूसरा डिपार्टमेंट हो, अदर स्टेट में उनकी ज्वाइनिंग हो गई हो, अगर वो पद खाली हो गए हैं तो उन सभी पदों को भरने के लिए जो वेटिंग वाले कैंडिडेट है पैंतालीस सौ, उन्होंने उन्होंने जो हरियाणा के सीएम साहब है उनसे रिक्वेस्ट की है और वो लेटर भी हम आपको दिखाएंगे, क्या रिक्वेस्ट की है, उनकी ज्वाइनिंग होगी या नहीं होगी, संपूर्ण जानकारी हम आपको इसमें आगे दिखाते हैं। दोस्तों, ये लेटर जारी हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, अक्षर काफ़ी बारीक है, फिर भी हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, इसमें लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है सेवा में श्रीमान मनोहर लाल खट्टर जी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। जो विषय है ये माननीय मुख्यमंत्री हरियाणा सरकार, जो मनोहर मनोहर लाल जी खट्टर हैं वो हरियाणा के मुख्यमंत्री जी हैं, और विषय है इसका हरियाणा ग्रुप डी की वेटिंग लिस्ट क्लियर करवाने के बारे में प्रार्थना पत्र, जैसे कि आप देख पा रहे हैं।
जो विषय है, उपरोक्त विषय के अंतर्गत आपसे विनय प्रार्थना है कि सरकार हमारी जो 45 ग्रुप डी वेटिंग वाले कैंडिडेट को वेटिंग क्लियर करवाने के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग पंचकुला को आदेश जारी जारी करें। दोस्तों, जो आपका एचएससी बोर्ड है, उन जो पैंतालीस सौ कैंडिडेट है, उन्होंने लेटर जारी किया। हरियाणा के सीएम से रिक्वेस्ट की है कि जो एचएससी का जो चेयरमैन है उसको आदेश जारी करें, पैंतालीस सौ जो ग्रुप डी के वेटिंग वाले कैंडिडेट हैं उनको ज्वाइनिंग कराएं, क्योंकि काफ़ी पद खाली हैं। पैंतालीस सौ ग्रुप डी वाले वेटिंग वाले उनका सिलेक्शन हो जाएगा। वह हरियाणा की पहली ऐसी सरकार है जिसने योग्यता के आधार पर बिना खर्चे और पैसे के बिना गरीब या बेरोजगार युवाओं को नौकरी प्रदान की है। पिछली सरकार ने बेरोजगार युवाओं के साथ नौकरी के नाम पर शोषण किया था, जिसका जवाब गरीब नौजवान अपनी वोट द्वारा देंगे। पैंतालीस सौ ग्रुप डी वाले कैंडिडेट सरकार को तीन लाख से भी अधिक वोट देकर लोकसभा और विधानसभा चुनाव में जीत दिलाएंगे। जो पैंतालीस सौ वाले जो कैंडिडेट है वेटिंग वाले, उन्होंने हरियाणा सरकार के सीएम से ये बात भी कही है कि वो लोकसभा और विधानसभा का जो इलेक्शन होगा, जो पैंतालीस सौ ग्रुप डी वाले हैं वो आपको तीन लाख से भी अधिक वोट देकर जिताएंगे। और पुलिस अन्य भर्तियों में लग चुके हैं, उन्हें खाली पदों को वेटिंग कैंडिडेट को दिलाया जाए। मतलब कि जो पुलिस में या अन्य भर्तियों में जिनका सिलेक्शन हो चुका है उनकी वेटिंग को क्लियर किया जाए और उनको नौकरी दी जाए, जिससे गरीब और बेरोजगार युवाओं को रोजगार मिल सके। हमें आशा कि आप हमारे इस पत्र पर ध्यान जरूर देंगे। दोस्तों, सीएम साहब से सीधी रिक्वेस्ट की गई है, जितनी जल्दी हो सके वेटिंग है जो ग्रुप डी की वो क्लियर की जाए और हमें ज्वाइनिंग दी जाए। दोस्तों, मैंने आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में दे दी है। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ हमारा चैनल एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट कर देना। दोस्तों, वीडियो देखने का सभी का दिल से धन्यवाद।